अगर आप एक ऐसे लड़के हो जो किसी लड़की से जाकर बात कर ही नहीं सकता तो वीडियो ध्यान से सुनना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपकी कुछ ऐसी बातें बताने वाला हूँ जो कि शायद आपको भी नहीं बताऊंगी। अगर आप शर्मीले हैं तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि मैं भी शर्मीला हूँ। Fact number one, shy guys give you attention more. हम जो लड़के होते हैं ना, जो शर्मीले होते हैं, लड़कियों को ऐसा लगता है कि हम लड़के तो अटेंशन देते ही नहीं है, लेकिन हम सबसे ज़्यादा अटेंशन देते हैं, लेकिन लड़की को पता नहीं लगता। हम दूर दूर से लड़की को निहारते हैं, रोज़ देखते हैं, चुपके चुपके देखते हैं। कई बार तो हमारे फ्रेंड को भी नहीं पता होता कि हम किस लड़की को लाइक करते हैं। होता है ना, हम किसी को भी नहीं बताते, लेकिन हम एक लड़की को लाइक ज़रूर कर रहे होते हैं। दुनिया उस लड़की के पीछे पागल होती है, सब बोलते हैं ये यार वो तो यही लग रही है, तो वो लग रही है। हम भी दूर से सुनते हैं और बोलते हैं कि हाँ ठीक है, लेकिन अंदर ही अंदर हम लाइक कर रहे होते हैं। ये हमारी खास आदत होती है। हम बहुत ज़्यादा टेंशन देते हैं, लेकिन एक सिंगल लड़की को, हर लड़की को टेंशन देना हमें अच्छा नहीं लगता। अगला फैक्ट है कि हम बहुत ज़्यादा डीप थिंकर्स होते हैं, हम बहुत ज़्यादा सोचते हैं। और होंगे भी क्यों नहीं, क्योंकि भाई हम बोल तो पा नहीं रहे हैं। हम एक लड़की को लाइक करते हैं, जाके बात नहीं कर पा रहे, तो मन में ही तो सोचेंगे, क्योंकि अपने दोस्त को हम बता नहीं सकते, क्योंकि हमें पता है कि इसको बताया तो बात वहाँ तक पहुँच ही जानी है, जो कि हमें अच्छी लगती नहीं, क्योंकि ऑब्वियसली हम इंट्रोवर्ट्स हैं। तो हम बहुत ज़्यादा डीप थिंकिंग करते हैं, उसके बारे में रोज़ सोचते हैं, सोने से पहले सोचते हैं। अभी भी आप सोच रहे हो, मुझे पता है, अगर सोच रहे हो तो वीडियो को लाइक करना, मान जाओ। अगला फैक्ट है कि हम बहुत अच्छे लिसनर्स होते हैं, क्योंकि जो इंसान ज़्यादा शर्मीला होता है ना, वो लोगों को सुनना पसंद करता है। वो पहले ये देखता है कि सामने वाले इंसान बात करने लायक है भी या नहीं, तो पहले हम ध्यान से सुनते हैं, अच्छा ये है, फिर हमें लगता है नहीं ये तो बहुत ज़्यादा चुगलखोर है, बात बात करने लायक नहीं, उसको भगाओ यहाँ से। लेकिन जैसे ही हमें पता लगता है ये तो मेरे जैसा ही है, फिर हम उससे और बातें करते हैं। कब करते हैं? जब हमें डिसाइड कर लेते हैं कि इंसान हमसे बात करने लायक है। अगली चीज़ है कि shy guys are full of surprises. लड़कियों को ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा बोरिंग लड़के होते हैं, या बाकी लोगों को भी लगता है कि ये तो शर्मीला है, ये तो भोला भाला है, ये तो कुछ भी नहीं कर सकता। लेकिन मुझे ये नहीं समझ में आता कि शर्मीले का भोलेपन से क्या लेना देना, मतलब कोई नहीं बोल रहा तो इसका मतलब कि वो भोला है, ये क्या कौन सी बात है? ये तो वही बात हो गई कि जो सब्जी दिखने में अच्छी है वो अंदर से भी अच्छी होगी स्वाद में। नहीं भाई नहीं, जो दिखने में अच्छा है ज़रूरी नहीं अंदर से भी अच्छा हो। ज़रूरी नहीं कि हम ज़्यादा बोल के नोटिस नहीं हो रहे तो हम अंदर से भी अच्छे नहीं हैं। ये फालतू की बातें होती हैं। तो फैक्ट है कि हम बहुत ज़्यादा सरप्राइजेस देते हैं, हमें बहुत अच्छा लगता है, हम बहुत ज़्यादा रोमांटिक भी होते हैं, बहुत रोमांटिक होते हैं। शायद ये जो लड़के हैं ना जो बहुत बोलते हैं, इनसे तो कहीं ज़्यादा होते हैं। आप मानते हो इस चीज़ को, मानते हो? लेकिन रोमांटिक कहाँ होते हैं? बस अपने माइंड में, सोच में ही कि हम ये करेंगे, फिर ये हो रहा होगा, फिर लड़की के पास में जाऊंगा, फिर ऐसे पकड़ूंगा। कोई भी वेब सीरीज़ देखोगे तो अपने आप को इमेजिन करोगे, लड़के की जगह खुद को, लड़की की जगह उसको, और मस्त स्माइल करके देख रहे होते हो। कई बार यूं ही चल रहे हो, स्माइल कर रहे हो, याद कर रहे हो उस लड़की को, वहीं कुछ भी, फिर याद आता है क्या कर रहा हूँ मैं। तो समझ रहे हो, ये चीज़ें होती हैं सबके साथ। एक और फैक्ट है कि वी वैल्यू आवर प्राइवेसी. लोगों को ये लगता है ना कि ये शर्मीला है, भोला भाला है, ये तो बात कर ही नहीं सकता। लेकिन कई बार होता क्या है कि हम प्राइवेसी को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं। हमारे लिए ये ज़रूरी नहीं है कि अपनी चीज़ें हम सबको लीक करते हुए घूमें। हमें ये मज़ा आता है कि तुम मेरे पास आओ, खूब अपना मसाला शेयर करो, खूब चुगलियाँ करो, हमें बड़ा मज़ा आता है सुनने में कि अच्छा अच्छा ये हो गया, ओ my God, oh my God.
हम इसकी भी सुनेंगे, हम उसकी भी सुनेंगे, आपस में दोनों दुश्मन है, लेकिन हमें मज़ा आता है, हमें मसाला मिल रहा होता है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि हम अपनी बातें भी तुम्हारे साथ शेयर करें। करेंगे, लेकिन तब जब तुम दिखोगे ऐसे कि हाँ जिससे बातें शेयर की जा सकती हैं। एक और फैक्ट जो कि बिल्कुल लोगों को विश्वास नहीं होगा कि बहुत अच्छे एडवाइजर्स होते हैं, और सिंपल सा रीज़न है, बहुत ऑब्वियस रीज़न है कि जो शाय इंसान होगा ना, वो लोगों को ऑब्जर्व करता है, डीप थिंकिंग करता है, एनालाइज करता है, चीज़ों को समझता है। क्योंकि जब आप बोलोगे बोलोगे, इंप्रेशन जानने की कोशिश करोगे तो आप कहाँ समझ पाओगे लोगों को, और जब समझ ही नहीं पाओगे तो एडवाइस कहाँ से दोगे। हम समझते हैं, हम अच्छी एडवाइस देते हैं। हमारी एडवाइस ऐसी होती है ना कि अगर इंसान मान ले तो कहाँ से कहाँ पहुँच जाए, लेकिन लोग हमारी एडवाइस मानते नहीं और बाद में वो आते हैं कि यार तू तो सही कह रहा था, लेकिन हम भी बोलते हैं कि पहले समझ जाते तो बच जाते हैं ना। ये फैक्ट अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, पक्का लाइक करना कि हम जो शाय लड़के होते हैं वो बहुत ज़्यादा केयरिंग होते हैं, बहुत ज़्यादा लॉयल होते हैं। एक्चुअल में ना लड़कियों को वो लड़के पसंद आते हैं जो बड़ी बड़ी बातें करता है, जो सबके साथ बातें करना चाहता है, दिखने में भी अच्छे होते हैं, सबसे आके बातें करते हैं। और हम जैसे बेचारे लड़के, हम कभी बात कर नहीं पाते, लड़के हमसे बात करती नहीं, हम ऐसे ही रह जाते हैं। लड़कियों को लगता है कि वो जो लड़के दिख रहे हैं ना कूल, डैशिंग और बड़ी बड़ी बातें करते हैं, कम्युनिकेशन स्किल्स वाले, वो लड़के लॉयल होते हैं। लेकिन एक्चुअल में लॉयल हम जैसे लड़के होते हैं जो कभी हाईलाइट हो ही नहीं पाते। अब कौन समझेगा हमारा दुख दर्द। आप अगर समझ रहे हो तो वीडियो को लाइक करके बताना। अगर लड़कियों से रिलेटेड फैक्ट्स चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, जाके उस वीडियो को देखो, मजा आ जाएगा। और अगर ये वीडियो पसंद आई तो भाई लाइक जरूर करके जाना।